यह सोचने वाली बात है कि पाकिस्तान के पास एक आर्मी थी सेवेंटीवन से पहले अब कंट्री हाफ हो गया बंगला तेश्या लगए क्या आर्मी कम हुई नहीं हुई यह नहीं हुई भाई सोचना था एक इतनी बड़ी फॉज को जस्टिफाय करना भी बड़ा काम होता है वो जस्टिफिकेशन कैसे आएगा जब तक एक एक आजी अभी कुछ दिन पहले की डिवलप्मेंट है यह डिवलप्मेंट किया है कि हमारे यहां राजोरी में या बिंबर गली सेक्टर के परऊस में एक टेरर अटैक हुआ आतंगी हमला वो हमला एक ऐसे टाइम पे जब इ सी इंडिया की मैस में सँजाएगा कोई मैच होने का चांस है अचा बेंगा इसे waist これ बोलते हैं कोथ इक पुरा दूपुछ ऐस है नि वह इतना लोग जानते हैं उससे दसगुना जादा लोग इंडियन्स पाकिस्तान के बारे में जानते हैं उसके दो रीजिन्स हैं एक तो हम लोगों को हम लोग पाकिस्तान क्योंकि हम हमारी साथ मुस्लिम्स रहते हैं तो हम इसलाम को अंडिस्टांड करते हैं समाझ देखिए साच यह है कि पिछले सपि कि आपस में बिल्कुल बाचीत बंद है सब कुछ बंद है हम 75-80 साल पहले हम लोग अलग हो चुके अब उसको रोना तो बेकार है अटन जी ने भी यही बोला था कि हम दोनों कुछ भी कर सकते हैं आप अपनी लोकेशन नहीं बदल सकते हम अपनी लोकेशन नहीं बदल सकते है आप हमारे पड़ोसी रहेंगे तो पड़ोसी पड़ोसी रहता है मैं इस चीज़ का हमायती रहता खुरें लोग यहां आके देखें कि यहां क्या है यहां के लोग वहां जाके देखें खास तोर से अक्रॉस दो बॉर्डर बोट साइज ऑफ कश्मीर सबको पता लगना चाह भी आ जाल यहां का लग यहांं करूंगा जबनाया मंसे पहुरिया आएगा दूसरी चीज़ एक इतनी बड़ी फॉज को जस्टिफाय करना भी बड़ा काम होता है वो जस्टिफिकेशन कैसे आएगा जब तक एक एक आज अभी कुछ दिन पहले की डिवलप्मेंट है यह डिवलप्मेंट क्या है कि हमारे यहां राजोरी में या पिंपर गली सेक्टर के पड़ास में एक टेरर अटैक हुआ आतंकी हमला वह हमला एक ऐसे टाइम पर आजब इंडिया जी ट्वेंटी समिट कर रहा है इस लिए हमें य इलेक्शन्स जो पंजाब के इलेक्शन्स आ रहे हैं इन्हें रोको यह दो दूसरे दो दो स्टेश में एलेक्शन्स हैं वह रोको अब यही चीज जैनल बाजवा को एक्स्टेंशन देने के टाइम पर भी बोली गई थी कि इंडिया अटैक कर सकता है इसलिए हम जैनल तो छोड़ेगा वापस इंडिया नहीं रूल कर सकता पाकिस्तान ते जब तक दोनों कंट्री होल हार्टेट भी साथ ना है कब तक नहीं आ सकते इंडिया और पाकिस्तान साथ अब दूसरी चीज यह अपने अपने कंट्री के एलेक्शन्स अगर आप मुलत भी कराना चाह रहे हैं तो करवाईए ना लेकिन तो मत कीजिए यह चीजे मैं क्यों बता रहा हूं क्योंकि इनकी अनालिसिस कभी नहीं हुई है यह सोचने वाली बात है कि पाकिस्तान के पास एक आर्मी थी सेवेंटीवन से पहले अब कंट्री हाफ हो गया बंगलाटेश्या लोगे क्या आर्मी कम हुई नहीं हुई कियो नहीं हुई भाई सोचना था लेकिन यह और भी जो आर्म्स लोबी है यह कुछ कैंट्रीज हैं जो के पाकिस्तान को अपने आर्म्स पेशते करोड़ों रुपे में या यहां पे एक सौब यह उठता है पाकिस्तान की पब्लिक की तरफ से क कि इंडिया के मीडिया पे चलती है कि बहुत ही अफ्सोसनाक वाकिया पेश आया पुच के मुकाम पे जो शहीद हो आपके जौँआ तो प्र अगर एक साइड पर हम धर रहे हैं तो दूसी साइड पे हम बेवफ़ हैं यह पबलीक का सवाल है कि हम क्यों टैक करेंगे कहीं ऐसा है कि जब वो देखती है इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन बेहतर होने जा रहे हैं तो वो कुछ ना कुछ ऐसा करती है जिसकी वज़ा से दोनों में फिर से दूरियां आती है यह पब्ली का नेरिटिव है आप इसके उपर क्या अपनी राय रखते हैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यह है यह क्यों चाहिए ना को इतना पाल रखाए जो है वो कर किया रहा है पाकिस्तान में बैठ करके रूल कर रहा है पाकिस्तान को उस थर्ड पावर को पहले वह अमेरिका था एश्चीम चायना अलग लेकिन एक ऐसा नहीं वह इंडिया नहीं है चाइना में प्रेस पे इतनी सेंसर्शिप है कि वहां वहां माउस से तुम करोड़ों लोग भूके मर गए एक जगह छपा नहीं ठीक है बिलकुल एक सोचने वाली बात है लेकिन हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं डेमोक्रेसी को फालो करते हैं ऐसा हमें कहा जाता है तो फिर ऐसी चीजें होनी भी नहीं चाहिए रोहित भाई बड़ा इंट्रेस्टिंग सा सवाल है आप मैं समयता हूँ आज की वीडियो का जो मे बूद को या एक मिलियन के क्रीब लोगों को यूएस बुलाने जा रहे हैं 2023 के अंदर अंदर में ही क्या कहना चाहेंगे कि इंडिया वालों की जब्रत यूएस को भी पढ़ गई अब वो वो वन मिलियन जो उन्होंने पताया दसलाफ लोग वो उनको जरूरत है हमारे यहां से वो अच्छे काबिल लड़के ले जाए उनको जरूरत है हमें उनकी जरूरत नहीं है इंडिया ने कभी यह नहीं बोला कि अमेरिकन्स आगे हमारे पास नोगरी करो यह हम अमे कर कर ना चाहते हैं इंडिया में इसी बार कि होनी के टाइम पे होली के दिन पे अमेरिका की सेक्रेट्री आई हुई थी और डिफेंस मिनेस्टर रॉइनाथ संग के घर पे अधिगल रही ती गोलगप्प खारी ते यह पिल विडियो साट्टल होना चाहते हैं वोड मोटर् हेंरी फोर्ड के पोते, अल्फरेड फोर्ड, यहां मुंबई में रहते हैं और मुंबई में सेटल्ड हैं, अब शायद वो वापस उनकी फैमिली वापस जा रही है, या कुछ ऐसा टेक्ट करें लेकिंगे मुंबई में सेटल्ड हैं। अभी स्टेटमेंट आई है जो बाइडन की तरफ से मतलब हमने ये सुने खबर आई है सोरी खबर आई है कि शायद जल्द ही जो बाइडन भी इंडिया का विजट करने जा रहे हैं ये बहुत बड़ी बाते हैं आखिर वज़ा क्या मतलब देखे मैं पाकिस्तान में बैठा आ हूँ मैं देखें आप मेरे ऐसे एज में बड़े एक्सपिरियस में मेरे से बड़े आपकी अगर कंट्री की बात करें आप development की तरफ जा रहे हैं मेरा आपसे सवाल करना बनता नहीं है मेरी एक अपनी सोच है अपना वीज़ना मेरा आपसे सीखना बनता है मेरा आपसे पू के पीछे पीछे बहुत से कंट्रीक्स होने के बाब जूद भी वह आपके साथ ट्रेट करना चाहता है रशिया आपके साथ बहुत अच्छी दोस्ती रखे हुए है इवन यू अगर यूएई की बात करें अगर हम सौधिया की बात करें दुबाई की बात करें वह इस्लामि पूरी पूरी महनत एजुकेशन में लगा दें पूरी महनत इस चीज़ में लगा दे कि आप तरक्की कैसे करेंगे इंडिया में 19 अगर आप देखे 1950 से ही हम आइटी बना रहे थे हम मेडिकल कॉलेजिस बना रहे थे हम इस चेकर में आप अगर बताए मैं 28 तो आइटी बता सकते हूं 28 के आसपास आइटी मुझे एक्जाक पिकर नहीं पताब यहाँ सो मिनी आइटी और अटेज है शायद 23 है और हमारे पास IIM Indian Institute of Management भी भरमार है और उसके साथ से प्राइवेट इंगिनिरिंग कॉलेजिस वाट इंडिया है इंडिया कर क्या रहा है अपनी मैन पावर पर ध्यान दे रहा है इंडिया ने कभी भी मदरसा कर ब्रॉर्श नहीं होने दिया क्यों नहीं होने दिया यह एक् बच्चों को फॉरं में पढ़ा रहे थे और पाकिस्तान के बच्चों को बोल रहे थे कि असली जन्नत तो 72 हूरों में है आप मदरसे में पढ़ी और 72 हूरों के ले टागिट लीजिए तो वह चीज आज प्रॉब्लम दे रही है इंडिया के आप इंडिया के अगर आप दे अगर बताओ YouTube का चीफ कौन है इंडिया क्यों कि हमने इन हमने अपनी एजुकेशन सिस्टम पर बहुत दिया था हमने पहले दिन से इस पर धियान नहीं दिया हमारे जो जितने भी मेनेस्टेर्स हैं या हमारे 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 कॉलिक्स में आगर आप देखेंगे हमारे प्राइ लेकिन यह समझने वाली बात है कि हमारे पास हम लोगों ने जो एजुकेशन पर दिमाग लगाया था अमेरीका में आज कितने डॉक्टर से इंडियन अगर यह वन मिलियन ले रहे हैं तो अपने लिए रहे हमाई लिए नहीं ले रहे हैं बहुत बात है बहुत बड़ी बात है कि देखें अब इंडिया कभी पाकिस्तान की अगर मैं बात करूं पाकिस्तान में आज भी यही सोच है कि भाई अगर हमें यूएस का वीजा मिल जे अगर हमें कैनेडा का वीजा मिल जे अगर वहां की सिटिजनशिक मिल जे तो हम फखर फिल करते हैं मैं मोस्ली लोगों क जरा रहे हैं कि भाई हमें यूएस की जरुत नहीं यूएस को इंडिया की जरुत है यूएस को इंडियन्स की जरुत है अगर वो एक मिलियन वीजा दे रहे हैं एक मिलियन इंडियन्स को अपने कंट्री में बुला रहे हैं तो वो अपने लिए बुला रहे हैं हमें उनकी जर बिल्कुल सा क्वेस्टन है येस येस एक चीज़ करना चाहूंगा कि वो जमाने गए थे ताइम था आज भी है आज भी बहुत सारे लोग है वो चाहते हैं कि वो कैनेडा या अमेरिका या या यूरोप जाकर अपने हो लेकिन पहले अगर दस लोग कर रहे थे तो आज दो या पारत को आज सक्योंगे ये टीक होले जब होता है या यह डिक्टेटर ऊता है उसको वोट की चिंता नहीं पाकिस्तान उसे पहले ये सोचने वाली बात भी है कि इंडिया से समय पाकिस्तान जा रहा है इंडिया और इंडिया ऊवर्ड की 70 परसंट 80 परसंट ले रहे लेकिन वह वैक्सेंटिक नहीं जाती है तो कौन है हो लोग कौन है वो लोग जो उस उस छीज बने बेचने में कमा रहे आसे ये एक ये एक बहुत पुरानी पाकिस्तffen में और दूंश शाही बोलते हैं हंदी में उसका कविटा बोलते। एक बहुत पुरानी कविता है, वो कविता यह है कि एक आदमी रोटी बेलता है, दूसरा रोटी खाता है, एक तीसरा आदमी भी है, जो रोटी से खेलता है, मैं पूछता हूँ वो तीसरा आदमी कौन है, यह पता लगाना बहुत जरूरी है, यही सोच, यही वीजिन और यही question मेरे हैं कि भाई no doubt Pakistan की side से बहुत सी mistakes हुई होगी हमने sorry हमने किसी की जांग को अपने उपर मसलत किया हमने अफगानिस्तान में जो किया शायद वो बहतर नहीं था हमने अफगानिस्तान के अगेंस जो अड़े दिये वो बहतर नहीं थे no doubt हमारी बहुत सी mistakes हैं लेकिन कहीं ना कहीं हमें ये भी चीज़ note करने की जूरत है इंडियन्स को ये चीज़ समझने की जूरत है कि मेरे बाईयो believe me कहीं ना कहीं third power या third ऐसी कुवते मजूद हैं जो कि इंडिया पाकिस्तान के relation को बहतर होने नहीं देना चाहती हैं जो कि चाहती हैं कि पाकिस्तान में ऐसे ही हम weapons बेचते रहें क्योंके चाहती हैं हम इंडिया को भी ऐसे ही अपना engage रखें इस conflicts के अंदर इसलिए हमें ये सोचने की जूरत है कि जब भी कोई वाकिया होता है हम बिना आंखे बंद किये ना तो आपके ख्याल में जैसे इंडिया की जूत में बहुत सी अवेरनेस आ चुकी है जैसे आपने बोला कि इंडिया वाले अब ये कहते हैं कि भाई हम यहां ही यूके बनाएंगे यही पर यूएस से बहतर environment बनाएंगे ऐसे ही यह सोच हमारे यहां कैसे आ सकती है तो आपको बहुत कुछ करना पड़ेगा उसके लिए सबसे पहले तो आपको इसलाम को मानना पड़ेगा आज आपने इसलाम को यह मान रखा है कि इसलाम तर्की ने भी किया है इंडोनेजी आपके प्रडॉस में उसने भी यह किया है और दूसरे कंट्रीज भी मांने के लिए तैयार है लेकिन एकॉनमी की तरह चलेगा अब पाकिस्तान हर चीज में इसलाम ढूंदा है जो चीज नहीं होगी वह इसलाम ने मैं बताता हूं अब तो मैं बतातू कहा प्राउब्लम है हमारे कंट्री में भी भूस सारी एसी स्टेस हैं जिसमें जिसमें लेकर नहीं देख पाकिस्तान में क्या शराब नहीं बेची जारी है पीज़त है सब पीर है हमारी बहुत साली स्टेट्स ने ऐसे बूल बनाई थे कि आप शराब ने दिखेगी कल से वह कंगाली की कगार पर आ गई और उन्हें फिर से स्टार्ट करनी पड़ी एक नहीं है मैं दस चीज़े बता सकते हूं आपको आप इसलाम के चश्मे से देखेंगे कंट्री को तो नह नहीं चलेगा आप इतना टैक्स कर रहे हैं कि आपकी सड़के बन सकती थी आपके इतने सारी चीज़ें इतने सारी चीज़ें जिसके लिए आप एक एक चीज़ करें आपका पैट्रोल पे सबसीडी बोली गई है आपकी 25 रुपे उनेट पहुंच रही है वह बिजली अगर लिक्र आपके ओपन में बिख रही होती तो टैक्स आता है अगर अगर एलकॉल की या सो रुपे की सबसेडी हो सकती है घरीबों को खाना दिया जा सकता था क्या यह कुछ नहीं किया सक्ता था वो tax आपको बिज्ली पे लगाना पड़ रहा है वो tax आपको इस पे लगाना पड़ रहा है यही बाद हमजी इसी चीज़ का रोना मैं भी रोता हूँ रोहित बाई ये भी हम अपने वीडियोज में एपने विलॉग में लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं हमें ला इलाह पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाह इलाला जब पाकिस्तान बनाया गया तो ये आइन में प्रॉपर हमने मैंचिन किया इस्लामिक नजाम होगा हमें ये बताया गया कि इस्लाम के कवानिन के मताबिक हम लाइफ गुजारेंगे लेकिन आज अगर मैं पाकिस्तान की गौर्मेंट से बात करूँ आज मैं अगर पाकिस्तान के अधारों से बात करूँ तो शायद मुझे कोई ऐसा अधारा नजर नहीं आता जिसमें 100% इसलामिक निजाम हो या तो आप बिल्कुल इसलामिक निजाम लेकर आओ मैं फालो करूंगा क्योंके जो मेरे पाकिस्तान का जो मेरी कंट्री का निजाम होगा मुझे फालो करना पड़ेगा लेकिन हम दिखाएं कुछ हो आदा तीतर आदा बटेर बनेंगे तो दुनिया मजाख बनाएगी हमारा चैसे जेजा मुझे मेरे कंट्रीमें को समझने की जरूरत है मेरे गोर्मेंट को समझने की जरूरत है और रोहिक भई आपने बिल्कुल यह पॉइंट रेज किया जो आपने पॉइंट बटाया मैं काफी हा Bolsonaro किसे एगरि करता हूँ आप मुझे बताएं आपके मान में कोई स जानते हैं उससे दसगुना जादा लोग इंडियन्स पाकिस्तान के बारे में जानते हैं उसके दो रीजन्स है एक तो हम लोगों को हम लोग पाकिस्तान क्योंकि हम मुस्त हमारे साथ मुस्लिम्स रहते हैं तो हम इसलाम को अंडिस्टांड करते हैं समझते हैं पाकिस्तान में लोग मेरा नाम ठीक से नहीं बोल पाते हैं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं रोहित क्या होता है उन्हें ये भी नहीं पता है शर्मा क्या होता है हमें पता है हमें पता है मुसलिम हमारे साथ रहे हैं मेरे इतने पुराने बच्पन के दोस्ति इनके घर पर मैं ईद पर जाता हू वो मेरे गर्देव्ली पे आते हैं. तो हमें इस्लाम के बारे में काफी कुछ पता है. Pakistान में वों को हिंदूइद्म नहीं पता क्योंकि वो तो पहले दिन से उनको बतायागा यहोद और हरोद दश्माद है तो उन्होंने दश्माद नहीं समझ gha उन्होंने कभी भी Hinduism को समझने कोशिश नहीं की पहली चीज दूसरी चीज पाकिस्तान में एक प्रॉब्लम और है पाकिस्तान में लोग समझना नहीं चाहते या पाकिस्तान में लोगों को समझाया नहीं जा रहा कि असलियत क्या है आपके सामने देखता है कि एक इसलाम कंट्री साओधियर एडिया पाकिस्तान को लोन देता है कितने पर तीन परसेंट पर तीन परसेंट इंट्रेस्ट पर जब इंट्रेस्ट हराम है इसलाम में तो उसने इंट्रेस्ट पर लोन कैसे दिया और पाकिस्तान ने कैसे लिया आप इसलाम कंट्री हो ना वह भी ये समझने की बात है, कि Islam is a religion, उसको आप बिजनस में नहीं डाल सकते, उसको आप डूसी चीज़ों में नहीं डाल सकते, अभी आपको एक बड़ी बात बताओं, शायद आपने ये, देखें हमारा भी आपका, no doubt मेरे से बहुत ज़्यदा experience है, और बहुत नज़र रखते हैं, recently, हामिग मीर साब ने अभी कुछ ही टाइम पहले, ये statement दी है, पाकिस्तान में बहुत वाइरल है, कि जो उन्हों ने बोला है, कि मेरी जर्नल बाजवा साब से मीटिंग हुई, जर्नलिस्ट की जो मीटिंग हुई बाजवा साब से, उनके टाइम में, तो उन्हों ने बोला मुझे आज से नहीं मिचे पिछले 30 साल से पता है, ये बास समझ ये, कि 6 लाग की पाकिस्तान की आर्मी, 14 लाग की इंडिया की आर्मी, मैच कहा सो जाएगा, कोई मैच होने का चांस है, हमारे अपने बनाय हुए प्लेन हैं, हमारे अपने बनाय हुए सब्मरीन हैं, हमारे टेजस हम खुद बना रहे हैं, ठीक है, उसके बाद हम लोग हमारी आर्मी के जो हम टैंक से हम खुद बना रहे हैं, इन वाइफल हम खुद बना रहे हैं, यह एक थ Release प्रडाक्शन कंः, पाकिस्तान को हर चीज के लिए खरिदना पड़ेगा, अगर 20 फ्लेन, 50 फ्लेन लूज कर लिए पाकिस्तान ने पचास पर इंडिया ने लूज कि तो हम तो बनाते रहेंगे आपको खरीदने पड़ेंगे और कोई देगा नहीं देगा देगा किस कीमत पे देगा यह बात है छे लागार मी चौदा लागार मी जमीन आस्मान का फर्व होता है यह बात नहीं सारे अनलेस बोलते हैं कि पाकिस्तान इस नो मैच लेकिन देव कूफ बनाया जाता है नूक्लियर वेपन है हमारे पास पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं बड़े सारे हुकुम्रान बोलते हैं बदा बड़े सारे क्यामाता है आपकी बात काड़ रहूं लेकिन एड़ दी की आंसर सुनने को मिलता है लेकिन हमारे पास अटामिक बंब है तो उसके उपर जाएंडिया के पास भी वो अटामिक बंब है जो बलके शायद हमारे से ज्यादा या कम है वो एक लेदा बहस है लेकिन बात यह जो चीज हमारे पास है वो उनके पास भी है देखना यह है कौन स ज्यादा development हो रही है हम आईटी को बेहतर करें यह सोच हमें जब तक हम नहीं लाएंगे चाहद बेहतरी नहीं आएगी पाकिस्तार में हर बार दंकी दी जाती है एक चीज तो Islamic bomb यादि Islamic bomb क्या होता है यह बात मुझे आज तक नहीं समिखने आए इस्लाम यह भी बोलता है कि nuclear bomb बनाओ मैंने तो नहीं सुना मैंने कुरान पढ़ी नहीं है लेकिन जितने कुरान के हाफिज देखे हैं उनसे बात हुई मेरी किसी नहीं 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 हो सकता और कोई भी रिलीचन के प्रॉफट यह नहीं बोल सकते कि आप लोगों को बेगुना लोगों को मार दो कोई नहीं बोल सकते पाकिस्तान ऐसे ब्यूप बनाए गूमता है दूसरी चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज पर दिमाग रगाईएगा कि बोला जाता है हमारे पास nuclear weapon है वो atom bomb है और यह हमने इमरा तालिस में आखरी चला था है कि सतर साल पहले पिचातर साल पहले अब आप वह चलेगा दूपारा चल पाएगा आप चला रहा है देख तो लीजी चला चाहरें देख लो नहीं पहला nuclear टेस्ट कभ कशक दीफ बना रहे हैं तो हम बना रहे हैं हम महोड़े का बहुत है यापने इंड. प्राइमिनिस्टर पॉठिक है –नुकलियर लुकलिधि भूठ है